नमस्कार मित्रों, आज से हम एक नई सीरीज आरंभ करने जा रहे हैं और इसमें हम व्याधि विशेष और उस पर काम करने वाला कोई एक साधारण हर्ब उसके विषय में आपसे बात करेंगे, कैसे उसको बनाया जा सकता है और उस व्याधि के बारे में हल्का सा क्या इसके लक्षण होते हैं, इसको बनाने की क्या विधि है, कैसे इसको लेना चाहिए और क्या प्रिकॉशंस हमें इसमें रखनी चाहिए। इन सब विषयों को लेकर ये सीरीज हम आरंभ कर रहे हैं। तो आज सबसे पहले हम लेंगे आंवले चूर्ण का प्रयोग एसिडिटि और गैस्ट्राइटिस में। जैसे कि आप जानते ही हैं कि एसिडिटि आजकल एक सामान्य सी व्याधि होती जा रही है, हर दूसरा व्यक्ति इससे प्रभावित रहता है और इसमें आगे चलकर अगर इसको प्रॉपरली ट्रीट नहीं किया गया या समय रहते इसका इलाज नहीं कराया जाता है तो यही गैस्ट्राइटिस, Peptic ulcer और कोलाइटिस में कन्वर्ट हो जाती है। साधारण सा प्रयोग है आंवले चूर्ण का। तो आँवला चूर्ण का प्रयोग हम कैसे करेंगे कि गर्मियों के आरंभ में या सर्दियों के अंत में, आखिर में आंवले का संग्रह किया जाता है। साफ सुथरे आंवले या मार्केट से भी अगर लेना हो तो इसी के आसपास का आंवला जो है वो सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। उसको लेकर उसको साफ करके और छाया में सुखाते हैं और पके हुए आंवले के बीज निकाल लेते हैं। अब अगर हमें इसको अभी प्रयोग नहीं करना है तो इस आंवले को हम एयर टाइट कंटेनर या प्लास्टिक के एयर टाइट बैग में रख सकते हैं। फिर जब हमें इसका प्रयोग करना होगा तो इसको हम फाइन चूर्ण के रूप में, चाहे उसको मिक्सी में ग्राइंड करके करें या अगर लार्जर स्केल पर बनाना है तो पल्वराइजर का यूज किया जा सकता है। तो गैस्ट्राइटिस आखिर है क्या चीज़? खाने और पीने में जब हम संयम नहीं बरतते हैं या डिब्बा बंद चीज़ें, अधिक मसालेदार चाट चपीटी चीज़ें खाते हैं तो उस समय एसिड रिफ्लेक्स हमारे शरीर में होता है और हमें एसिडिटि बनती है। इसमें गैस्ट्राइटिस भी इसी का एक हिस्सा है और प्राय ये देखा जाता है कि मुंह में खट्टापन और पेट के बीच और ऊपरी भाग में हल्का हल्का सा पेन रहता है, आदमी अनईजीनेस महसूस करता है। तो ये सारे लक्षण जो हैं वो एसिडिटि और गैस्ट्राइटिस के हैं। आयुर्वेद में इसको Amlapitta के नाम से दर्शाया गया है और आंवले का भरपूर प्रयोग आयुर्वेद की संहिताओं में, आयुर्वेद में वर्णित बहुत सारे फॉर्मुलेशंस में एकल द्रव्य के रूप में और अन्य द्रव्यों के साथ मिलाकर बहुत सारे फॉर्मुलेशंस में आंवले का प्रयोग किया जाता है।
आंवले को खाली औषधीय रूप में ही नहीं, आयुर्वेद में आंवले को कायाकल्प के लिए यानी कि रिजुनोवेशन के लिए भी यूज़ किया जाता है। तो हमें अगर इस तरीके की कोई भी प्रॉब्लम है तो हम जो हमने आंवला संग्रह किया है उसका एक फ़ाइन पाउडर बनाते हैं और अगर हमारे पास में छलनी है तो 80 नंबर का जो मैस है उसमें हम उसको छान लेते हैं। लेकिन अगर वो नहीं है तो हम घर में कपड़े को भी इस्तेमाल करके कपड़ छान के रूप में उसका एक फ़ाइन पाउडर बना लेते हैं। तो जो हमारा फॉर्मूलेशन मिलेगा वो एक हल्के से काले रंग का फ़ाइन पाउडर हमें मिलेगा। अब हमको इसको लेना कैसे है, तो इसकी मात्रा जो है वो 3 से 6 ग्राम खाली पेट या खाना खाने से पहले गर्म पानी के साथ में हम इसको निरंतर प्रयोग कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे ऐसे लोग हो सकते हैं जिनको खट्टापन सेंसिटिव होता है, तो उनके लिए एक रास्ता ये है कि आप आँवला चूर्ण में चीनी मिला सकते हैं या आप उसको कैप्सूल में भर के उसका सेवन कर सकते हैं। इसके अलावा उसमें शहद मिलाकर या मीठे दूध के साथ में भी उसको लिया जा सकता है। अब इसमें कुछ ऐसी प्रिकॉशंस हैं जो हमें रखनी है कि हमें खट्टी तली चीज़ें नहीं खानी हैं, डिब्बाबंद चीज़ों से परहेज़ रखना है और हैवी डाइट हमें नहीं लेनी है, ठंडा खाना भी हमें नहीं खाना है। इसी के साथ में हमें सूखी और हरी पत्तेदार सब्जियां और ख़ास तौर से सलाद, इसका भी हमें अवॉइड करना है। जैसा कि मैंने पहले भी कहा है कि एसिडिटि का और तनाव का बड़ा सीधा सा संबंध है, तो हमें भरसक प्रयत्न करना चाहिए कि हमें भरपूर नींद लेनी चाहिए और तनाव जैसी चीज़ों को अपने से मैक्सिमम रूप से उसका अवॉइड करना चाहिए। उसके लिए चाहे मेडिटेशन करें, योगा करें या अन्य कोई भी साधन करें। तो इस आंवले के पब्लिश लिटरेचर में इसके प्रयोग में कोई किसी किस्म के साइड इफ़ेक्ट नहीं पाए गए हैं और इसको लंबे समय तक प्रयोग किया जा सकता है। तो मैं आशा करता हूँ कि एसिडिटि जैसी एक कॉमन सी डिजीज़ जो कि प्राय सभी जगह पाई जाती है और उसमें एक साधारण प्रयोग आंवले का आप करेंगे और अपनी इस बीमारी को आगे बढ़ने से रोकेंगे। जुड़े रहिए हमारे साथ। अगले सप्ताह फिर एक नए औषधि और एक नई व्याधि के साथ आपसे मिलते हैं। तब तक नमस्कार।